नमस्कार प्रिय दर्शकों, मैं प्रियंका आप सभी लोगों का स्वागत अभिनंदन करती हूँ। कैसे हैं आप लोग? दर्शकों, आज हम लोग बात कर रहे हैं makar rashi की, kaisa rahega वर्ष 2025 makar rashi के जातकों के लिए। इस वर्ष में कौन सी नई चुनौतियों का सामना करना पड़ेगा आपको और किन-किन चीजों से सावधान रहना है, कौन सी बड़ी गुड न्यूज है जो आपको मिलने वाली है, कौन सा ऐसा काम है जिससे आपके पुराने सभी परेशानियां, पुराने सभी विवाद दूर हो सकते हैं, इस वीडियो के माध्यम से हम आपको बताएंगे। इस वर्ष में 8 मई 2025 को देवगुरु बृहस्पति का राशि परिवर्तन होगा। देवगुरु बृहस्पति अपनी राशि परिवर्तित करेंगे, यानी वृषभ राशि से निकल करके मिथुन राशि में प्रवेश करेंगे। 30 मार्च को शनि देव मीन राशि में प्रवेश करेंगे, जो कि अभी तक कुंभ राशि में संचार कर रहे हैं, यानी साढ़े साती भी समाप्त होगी makar rashi से। और 15 मई को राहु कुंभ राशि में प्रवेश करेंगे वक्र अवस्था में संचार करते हुए। राहु और केतु सदैव वक्र अवस्था में ही संचार करते हैं, तो राहु 15 मई को आपके द्वितीय स्थान, आपके राशि से द्वितीय स्थान यानी कुंभ राशि में प्रवेश करेंगे। केतु सिंह राशि में प्रवेश करेंगे, जो कि आपके राशि से अष्टम स्थान में रहेंगे। अब इस संपूर्ण परिवर्तन का कैसा फल प्राप्त होने वाला है makar rashi के जातकों को, इसके बारे में हम लोग जानेंगे। सबसे पहले आप सभी दर्शकों को नववर्ष की हार्दिक शुभकामनाएं। ये नववर्ष आपका मंगलमय हो और आपके जीवन में ढेर सारी खुशियां आएं। माता रानी की कृपा आप पर और आपके घर परिवार पर बनी रहे। इन्हीं शुभकामनाओं और मंगल कामनाओं के साथ आगे बढ़ते हैं और बात करते हैं राशिफल के। आपके राशि से पंचम स्थान में देवगुरु बृहस्पति का गोचर होगा, जो कि 8 मई तक रहेगा। पंचम स्थान में देवगुरु बृहस्पति का गोचर आपके संतान के लिए बहुत ही अच्छा रहने वाला है। प्रारब्ध का साथ मिलेगा, शिक्षा संतान का लाभ मिलेगा। जो विद्यार्थी वर्ग है उनके स्टडी में बहुत अच्छे रिजल्ट देखने को मिलेंगे। कोई भी कॉम्पिटेटिव एग्जाम की तैयारी में बहुत अच्छी सक्सेस मिलेगी। वैसे भी राहु तीसरे स्थान में गोचर कर रहे हैं, तो कॉम्पिटेटिव एग्जाम में सक्सेसफुल होना तो तय है। 15 मई से राहु आपके राशि से द्वितीय स्थान में गोचर करेंगे और शनि आपके राशि से तृतीय स्थान में गोचर करेंगे। तीसरे, छठे और एकादशी स्थान में अशुभ ग्रहों का गोचर शुभ माना जाता है और शनिदेव का गोचर भी तीसरे स्थान में आपके लिए शुभ ही रहेगा। पराक्रम बढ़ेगा, देश विदेश जाने का सपना आपका पूरा होगा, करियर में नई तरक्की मिलेगी और साथ ही आप अपने कुछ नई प्लानिंग्स भी बना सकते हैं। बाहर जाकर के पढ़ना चाहें, स्टडी करना चाहें, वो आप कर सकते हैं। घर परिवार से थोड़ा सा दूर जाने का आप प्लान तो इस वर्ष में कर ही रहे हैं और ये सपना भी आपका पूरा होगा। करियर में बहुत अच्छी अपॉर्चुनिटीज मिलेंगी, लेकिन आपको फालतू के विवादों से बचना है और साथ ही कुछ नई परेशानियां इस समय पर स्वास्थ्य संबंधी उत्पन्न हो सकती है, क्योंकि राहु का गोचर द्वितीय स्थान में और केतु अष्टम स्थान में रहेंगे, जिससे नई परेशानियां स्वास्थ्य संबंधी उत्पन्न हो सकती है। तो आपको अपने फूड हैबिट्स पर कंट्रोल कर, कंट्रोल रखना है, जिससे आपको पेट से संबंधित कोई भी समस्या विशेष ना हो और आप परेशानी से बच सकें।
देवगुरु बृहस्पति का प्रभाव आपके भाग्य स्थान पर रहेगा तो भाग्य का साथ मिलेगा, धर्म कर्म में रुचि बढ़ेगी, पिता का सहयोग मिलेगा, लाभ के अच्छे अवसर प्राप्त होंगे और सामाजिक स्तर पर कुछ आप ऐसे काम करेंगे, कुछ लोगों की ऐसी मदद कर सकते हैं जिससे आपके नेम फ्रेम में वृद्धि होगी। राहु का गोचर जब आपके राशि से छठे स्थान में होगा, इस समय में आ, कुछ पुराने जो शत्रु हैं, कोई कोर्ट केस विवाद इत्यादि चल रहा है तो ये विवाद समाप्त होगा और साथों साथ कर्म स्थान पर भी देवगुरु बृहस्पति का प्रभाव रहेगा। इसमें करियर में नई अपॉर्चुनिटीज मिलेंगी, यात्राएं तो तय हैं, यात्राएं होंगी, यात्राओं के दौरान आपको लाभ भी अच्छा मिलेगा और घर परिवार की सुख सुविधाओं से संबंधित कुछ अच्छा कर सकते हैं आप। धार्मिक और मांगलिक कार्यों के योग बनेंगे। लंबी यात्राएं होंगी जिसमें आपको अच्छा लाभ भी मिलेगा। इस लंबी यात्रा में आपको विशेष व्यय परेशानी नहीं होगी, आपके लिए या, ये यात्रा सुखद रहेगी और आपके लिए लाभ देने वाली ही यात्राएं रहेंगी। विशेषतः आप अगर कोई भी इन्वेस्टमेंट कर रहे हैं तो उसमें आपको बहुत ज्यादा सावधानी रखनी है। इन्वेस्टर के बैकग्राउंड को चेक करके ही आप इन्वेस्टमेंट करें जिससे आप किसी भी प्रकार की परेशानी से बच सकें। यदि आप शेयर मार्केट इत्यादि में आ, कोई भी काम कर रहे हैं तो इसमें आपको बहुत ज्यादा सावधान रहना है, इससे आपको विशेषतः नुकसान हो सकता है जिसमें आपको बचना है। तो कोई भी बड़ा अमाउंट अगर आप शेयर बाजार से रिलेटेड कोई भी काम करते हैं, कोई भी बड़ा अमाउंट शेयर बाजार में इन्वेस्ट ना करें, इससे आपको लॉस हो सकता है। 30 मार्च से साढ़े साती आपके राशि से समाप्त हो रही है, तो मानसिक परेशानी दूर होगी और धन व्यय की अधिकता जो है वो थोड़ी सी कम होगी। पुनः राहु 15 मई को आपके धन भाव में संचार करने लगेंगे 15 मई से, तो इस समय में भी आपको थोड़ा सा सावधान रहना है और स्वास्थ्य का अपने ध्यान रखना है। तो दर्शकों, ये कुछ खास चीजें हैं इस वर्ष 2025 की। इसके अलावा यदि आपका कोई भी विशेष प्रश्न है तो स्क्रीन पर दिए गए नंबर पर कॉल करके आप हमसे संपर्क कर सकते हैं। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए प्यार भरा नमस्कार।